आज किसान अपनी बात मनवाने के लिए दिल्ली सड़क को जाम कर रहे हैं। कल ऑटो वाले कहेंगे कि हमारे ऑटो में सवारी नहीं मिल रहे हैं, आप सवारी भेजिए और नहीं तो ऑटो का किस्त आप पे कीजिए। अगले दिन आकर सब्जी वाले बोलेंगे, हमारी सब्जी नहीं बिक रही है, सड़ रही है, आप हमारी सब्जी को खरीद लीजिए, नहीं तो हम लोन की किस्त नहीं भरेंगे। अगले दिन दुकानदार आएंगे, दुकान चलाने वाले जो स्टार्टअप इंडिया या फिर मुद्रा लोन लेकर दुकान खोलकर बैठे हैं, वो कहेंगे कि हमारी दुकान नहीं चल रही है और लोन नहीं भर पा रहे हैं, आप लोन भर दिए या ग्राहक भेजिए। तब आप क्या करेंगे प्रधानमंत्री जी? तो तब तो ये समझ लीजिए एक सिलसिला चल पड़ेगा, आज ये कल वो। और इसके बाद जो देश को बदनाम करने वाले, जो देश को बर्बाद करना चाहते हैं, ऐसे खालिस्तानी आतंकवादी संगठन गिरोह के लोग आगे आते रहेंगे और आपसे इस तरह की डिमांड करते रहेंगे, तो क्या आप क्या करेंगे? इनकी बात सुनते रहेंगे? तो प्रधानमंत्री narendra modi के नाम ये दूसरा चिट्ठी और 140 करोड़ देशवासियों में से हम समझते हैं कि 120 करोड़ देशवासियों का यही सवाल और यही जवाब होगा। जिस तरह से हालात बने हैं इस समय देश में, खासकर दिल्ली के बॉर्डर पे और किसान आंदोलन के इर्द गिर्द, उन तमाम चर्चाओं पे और देश के तमाम पहलुओं पे बात करते हुए आज देश के प्रधानमंत्री के नाम एक चिट्ठी। आदरणीय मोदी जी, हमें पता है कि ये चिट्ठी आप तक पहुंचेगा और कभी न कभी ज़रूर पहुंचेगा, क्योंकि ज़माना सोशल मीडिया का है। आज हम आपसे बात करना चाहते हैं, या यूं कहें कि आपको एक सुझाव देना चाहते हैं इस देश के नागरिक होने के नाते, क्योंकि आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से लोगों से सुझाव लेते रहते हैं, तो उसी का एक ये अंश है कि आज आपके सामने किसान अपनी वो हर शर्त मनवाने को और अपनी हर डिमांड पूरा करवाने के लिए सड़क को जाम कर रहे हैं। आपके अधिकारी की बात नहीं सुन रहे हैं, आपके द्वारा भेजे गए दूत, आपके द्वारा भेजे गए मंत्री से बात करने के लिए भी तैयार नहीं, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर हम बात कर लेंगे तो समस्या का समाधान हो जाएगा और जो हम राशन पानी लेकर आए हैं उसका क्या होगा, हमें जो पेमेंट मिलने वाला है, फंडिंग जो हुआ है उसका क्या होगा। इसीलिए ये बात करना नहीं चाहते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ आपको बदनाम करना चाहते हैं और इसका असर 2024 के इलेक्शन पे पड़े, ये इनका टारगेट है। अब सवाल ये है कि अगर आप इन किसानों की बात मान लेते हैं तो कल को आप कैसे कहेंगे कि आपके सामने ये लोग अपना रूप बदल कर नहीं आएंगे, कल ये ऑटो वाले बनकर आएंगे। ऑटो वाले बनकर आएंगे, कहें कि हमने लोन लिया था, लोन लेकर ऑटो लिया, हमें सवारियां नहीं मिल रही है, आप हमें सवारी भेजो या फिर ऑटो का जो किस्त है, ईएमआई है, उसे आप पे करो। तब आप क्या करेंगे? अगले दिन ये सिलसिला चलने लगेगा। अगले दिन वो दुकानदार आएंगे जो मुद्रा लोन लेकर स्टार्टअप इंडिया और क्या-क्या जो आप योजना चला रहे हैं उसके तहत हमने लोन लिया है, हमारे दुकान में ग्राहक नहीं आ रहे हैं, दुकान नहीं चल रहा है, ग्राहकी नहीं हो रहा है, हम लोन की किस्तें नहीं पे कर पा रहे हैं, आप ग्राहक भेजो या फिर आप लोन की किस्तें भरो। अगले दिन ये सिलसिला चल पड़ेगा। वो सब्जी बेचने वाले, वो कपड़ा बनाने वाले या और भी जो उद्योग धंधे हैं, वो उद्योग धंधे वाले आएंगे कि सर आपने कहा था कि आप नौकरी देने वाले बनो, आप नौकरी के पीछे ना भागो, आपके कहे हिसाब से हमने लोन लिया, करोड़ों का लोन लिया, फैक्ट्री लगाई, हमारा फैक्ट्री नहीं चल रहा है, माल नहीं बिक रहा है, हम करोड़ों का लोन कैसे चुकाएं? या तो आप हमारे फैक्ट्री से माल खरीद लो या फिर आप लोन माफ़ कर दो। तब आप क्या करेंगे? तब तो ये एक सिलसिला चल पड़ेगा ना। अगले दिन यहीं पे सिलसिला ख़त्म नहीं हो जाता है। अगले दिन जो सड़क पे टोल वसूला, टोल टैक्स वसूला जाता है, वहाँ पे बस वाले आएंगे, ऑटो वाले आएंगे और गाड़ियाँ आएगी और वो लोग कहेंगे कि हम टोल नहीं देंगे क्योंकि आपने डीजल महंगा कर दिया है और डीजल महंगा होने के बाद सवारी कम मिलने के कारण हम टोल नहीं पे कर पा रहे हैं, आप टोल फ्री कर दो। तब आप क्या करेंगे? सिलसिला यहीं ख़त्म नहीं होता है, आगे और भी चलेगा। अब सवाल है किसानों से। ये सवाल देश के 140 करोड़ जनता का है, जिसमें से किसान भी हैं, जवान भी हैं, मजदूर भी हैं, अधिकारी भी हैं, नेता भी हैं, सभी लोग हैं। जो किसान अपनी गारंटी मनवाने आए हैं, जो किसान ये कहते हैं कि हम देश का पेट भरते हैं, तो क्या वो पेट मुफ्त में भरते हैं? क्या वो राशन, चावल, गेहूं, दाल, तेल जो भी देते हैं मुफ्त में देते हैं? क्या फैक्ट्री वाले आकर बोलेंगे कि हमारी फैक्ट्री नहीं चल रही है, क्या वो फैक्ट्री का माल मुफ्त में भी दे देते, मुफ्त में ही दे देते हैं? या कोई भी इंडस्ट्री वाले, कोई भी दुकानदार कल को रेहड़ी वाले आकर बोलेंगे क्या ये लोग मुफ्त में देते हैं, पैसे नहीं लेते हैं बदले में? तो फिर इनकी बात को क्यों माना जाए?
किसान अगर इस देश का पेट भरते हैं तो पेट भरने के अलावे इस देश में और भी लोगों की ज़रूरत है। सिर्फ किसान से ये देश नहीं चलता है। हाँ, ये सच है कि किसान सबसे ऊपर हैं। किसान और जवान, एक किसान जो पेट भरते हैं और दूसरा जवान जो देश की रक्षा करते हैं। किसान के हर बात मानने के बजाय किसान को कह दीजिए कि किसान जो जो करना है वो करो, जरूरत है, देश के दायरे में रहकर सरकार को जो करना है वो सरकार सामने आएंगे अपनी अपनी समस्या लेकर।
लेकिन इसके अलावे और भी लोग हैं जो देश को और संविधान चाहिए। कल को वो सब आपके प्रशासन अपना काम करेंगे ही करेंगे।
क्या इन सब लोगों की समस्या आप मानेंगे? क्या इन सब लोगों की वो तमाम बातें, वो तमाम डिमांड आप पूरा कर पाएंगे? क्या ये संभव है? किसी भी पार्टी का सत्ता आ जाए, चाहे कोई भी पार्टी हो, क्या ये संभव है कि सभी को दस दस हजार पेंशन दिया जाए? क्या ये संभव है कि सभी का कर्ज माफ कर दिया जाए? क्या इससे देश का अर्थव्यवस्था डगमगा नहीं जाएगा? क्या इससे देश का जो एक अर्थव्यवस्था का नींव है वो खराब नहीं होगा, डगमगाया नहीं, देश कंगाल नहीं हो जाएगा? ये संभव नहीं है। ऐसा 120 करोड़ देश के लोग मानते हैं और जानते हैं। और हम समझते हैं कि ये किसान जो आपसे इस तरह की बातें कर रहे हैं, उन लोगों को भी पता है, क्योंकि ये लोग अनपढ़ गवार नहीं है, जाहिल नहीं है। इन लोगों को भी पता है कि ये सारी शर्तें अगर मानने लायक होता तो ये आज के दो तीन साल पहले से, यानी जब से ये आंदोलन करने आए हैं, अपनी किसी भी पार्टी की सरकार आ जाए, संभव नहीं है, इतना सबको पता है। लेकिन इसके बाद भी पीएम मोदी है तो हर बात मनमानी है, हर वो काम करना है जिससे मोदी का ग्राफ गिरे। तो आपसे मेरा यही निवेदन है कि आप जो भी करें, <clears throat> आपके ऊपर देश के 140 करोड़ में से 120 करोड़ जनता का विश्वास है, तो आप जो भी करें सोच समझकर करें, जिससे देश के 120 करोड़ लोगों का हित में फायदा हो और फैसला हो। ऐसा ना हो कि आप किसी के दबाव में आकर या यूं कहें कि किसान के दबाव में आकर, क्योंकि किसान इस देश का पेट भरते हैं, किसान सबसे ऊपर हैं, ऐसा दबाव में आकर आप कुछ ऐसी गलती कर जाएं कि 120 करोड़ देशवासी आपसे नाराज हो जाएं। लेकिन 120 करोड़ लोगों को ये उम्मीद है कि आप जो करेंगे अच्छा करेंगे, देश हित के लिए करेंगे, बेहतर करेंगे। इसी उम्मीद के साथ आज का ये दूसरा लेटर हम यहीं पे समाप्त करते हैं। उम्मीद है कि ये लेटर आप तक पहुंचेगा और आप जो करेंगे सही करेंगे। Thank you, नमस्कार, जय हिंद, thank you.